Hello, hello, hello everyone. Very good morning, good afternoon and good evening to everyone. Why I am so happy today? मैं इतना खुश क्यों हूँ आज? क्योंकि आज मैं एक ऐसी वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बेनिफिशियल है सभी के लिए। Specially this video has been made for class six students. मैंने ये वीडियो क्लास सिक्स स्टूडेंट्स के लिए बनाया है, बट ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बेनिफिशियल है जो किसी भी क्लास में हैं और उनको ग्रामर पढ़ना पड़ता है, चाहे वो फिर डायरेक्ट इनडायरेक्ट पढ़ें, एक्टिव पैसिव पढ़ें या कोई दूसरी चीज़। And all the students those appear in competitive exams, जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हैं उनके लिए भी ये वीडियो बहुत बेनिफिशियल होने वाला है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बट स्टार्ट करने से पहले सबसे रिक्वेस्ट है कि जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करें। मेरा नाम hareeshgangwar सर्च करें और आप इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम उसको आप मेरे सामने रख सकते हैं, उसको सॉल्व किया जाएगा। Okay, so let's start it. So this video is about pronouns. Okay, pronouns. तो हम कैसे शुरुआत करेंगे? Read the sentences. Manish is a good singer, he is also good at playing the drums. यहाँ पर एक नेम आया है Manish, and in the second sentence Manish की जगह एक दूसरा वर्ड रख दिया गया जिससे बार बार हमें मनीष नेम रिपीट ना करना पड़े, तो वहां पर क्या रख दिया, he. Okay, Rama gets fooled by her classmates easily, यानी रामा अपने क्लास, क्लासमेट्स के द्वारा फूल बनाई जाती है, मतलब उसके क्लासमेट्स उसे फूल बना देते हैं। She is very naive, naive means absent minded और फूलिशनेस। ओके, फूलिश। तो यहाँ पर रामा की जगह ये वर्ड यूज किया गया she, clear, जिससे नेम बार बार रिपीट ना करना पड़े। कोई भी नेम बार बार रिपीट होगा तो स्टोरी अच्छा नहीं लगता है, सेंटेंस अच्छा नहीं लगता है। द बंसल्स, ये देखिए प्लूरल है, यहाँ पर बहुत सारे हैं। बंसल्स मतलब जितने भी बंसल लोग हैं। Bansals can visit Shimla, it is a serene hill station. Serene मतलब एक ब्यूटीफुल हिल स्टेशन है। द बंसल्स, यहाँ पर शिमला के लिए इट रखा गया है, क्लियर। और बंसल्स के लिए अगर कोई वर्ड रखा जाता तो वो होता यहाँ पर दे, टी एच ई वाई, क्योंकि प्लूरल है इसलिए।
ओके, तो ये है क्या? The highlighted words in the sentences are pronouns. ये सभी जो हाईलाइटेड वर्ड्स हैं, ही, शी एंड इट, ये सभी प्रोनाउंस हैं because though are these are used in place of a noun, they stand in place of nouns, यानी नाउन्स की जगह पर रखा गया है। कैसे? मनीष की जगह ही रखा गया है एंड रामा की जगह शी रखा गया है एंड शिमला की जगह इट रखा गया है। क्लियर? अगर बंसल्स की जगह रखा जाता तो दे रखा जाता। क्लियर? इसलिए ये सभी क्या है? प्रोनाउंस। तो प्रोनाउन की एक DEFINITION हम लर्न कर लेंगे जो यहाँ भी लिखा हुआ है, a word that takes the place of a noun is called a pronoun. यानी जो वर्ड नाउन का प्लेस ले लेता है, नाउन की जगह पर लग जाता है, वो प्रोनाउन होता है। सिंपल टर्म में एक दूसरी DEFINITION मैं आपको देता हूँ अच्छी वाली, उसको आप सुन सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं। A pronoun is a word that is used in place of a noun. A pronoun is a word that is used in place of a noun. ये DEFINITION भी आप लिख लेंगे। ओके, तो ये तो हो गए प्रोनाउंस। अब मैंने क्यों कहा कि ये सारी चीज़ें आपको बेनिफिशियल होंगी, एक्टिव पैसिव हो, डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो, कोई भी चीज़ हो जहाँ पर प्रोनाउंस को हमें चेंज करना पड़ता है, ठीक है, जो एक्टिव पैसिव में भी करना पड़ता है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट में भी करना पड़ता है। तो आगे बढ़ते हैं इसमें। अब देखते हैं kinds of Pronouns कितने टाइप के होते हैं। तो यहाँ पर नाइन kinds of Pronoun दिए हैं। पहले जो मेन प्रोनाउंस थे वो सिक्स थे, लेकिन उनको बढ़ाकर नाइन कर दिया गया है, उसी में से कुछ चीज़ें और बढ़ा दी गई हैं। ओके, कौन-कौन से हैं? Personal pronouns, possessive pronouns, demonstrative pronouns, interrogative pronouns, reflexive pronouns, emphatic pronouns, indefinite, distributive and relative pronouns. ये सभी क्या हैं? काइंड्स हैं प्रोनाउन के। अब जब नाइन काइंड्स दिए गए हैं तो हम बारी-बारी टर्न बाय टर्न सबको लर्न करेंगे। एक एक चीज़ के बारे में आपको बताऊंगा कि personal pronoun किसे कहते हैं या जितने भी काइंड्स के प्रोनाउन हैं उनको कैसे हम समझ पाएंगे। क्लियर? तो इसके लिए हमें पढ़ना पड़ेंगे कुछ जो नीचे के सेंटेंसेस हैं इनको हम रीड करेंगे। Clear? Read the sentences. He has invited us for dinner. उसने हमको इनवाइट किया डिनर पे। अब जो ही है वो कोई क्या है, वो एक पर्सन है। अस हम हैं, हम लोग, तो वो भी क्या है, हम लोग क्या है, पर्सन है। वी हम पर्सन है, हर और जो लड़की है उस वो भी एक पर्सन है। We can meet her today. यहाँ पर किसी का नाम नहीं है इसलिए सभी प्रोनाउंस हैं। They are selling the refrigerator to them, यानी वे लोग उनके लिए रेफ्रिजरेटर सेल कर रहे हैं, बेच रहे हैं।
तो जितने भी प्रोनाउंस हैं एक बार इसको पढ़ लीजिए, ठीक है। The highlighted pronouns in these sentences are personal pronouns. ये सभी personal pronouns हैं because these are used for persons. यानी जितने भी ये प्रोनाउन हैं इनका यूज पर्सन्स के लिए हुआ है, इंसानों के लिए हुआ है, व्यक्तियों के लिए हुआ है, इसलिए ये सभी personal pronouns हैं। ही, वी, दे, सब्जेक्ट, ये सभी क्या हैं? सब्जेक्ट हैं। वेर एज अस, हर, देम, ये ऑब्जेक्ट प्रोनाउंस हैं। यानी जो एज अ सब्जेक्ट यूज होते हैं ये तीनों चीज़ें, ये सब्जेक्ट प्रोनाउंस, इसको हम नॉमिनेटिव भी बोलते हैं, ठीक है। जो सब्जेक्ट की जगह पर यूज होते हैं प्रोनाउंस वो नॉमिनेटिव होते हैं, जो ऑब्जेक्ट की जगह पर यूज होते हैं वो होते हैं ऑब्जेक्टिव प्रोनाउंस, और पजेसिव भी होता है। तो इसका एक पूरा चार्ट बना हुआ है, आगे हम उस चार्ट को देखेंगे, स्टडी करेंगे। वो चार्ट एक्टिव पैसिव वॉइस में और डायरेक्ट इनडायरेक्ट में बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है, आप समझ सकते हैं कितना यूजफुल है। ओके, personal pronoun की DEFINITION यहाँ पर देखते हैं। A personal pronoun that stands in place of a person or a thing is called a personal pronoun. यानी जो किसी पर्सन या किसी थिंग के बारे में, थिंग के बारे में इट होता है, ठीक है, वो एक सिंगुलर होता है, इट जिसे बोलते हैं। बाकी जितने भी प्रोनाउंस हैं जो पर्सन्स की प्लेस पर यूज किए जाते हैं वो कौन से हैं? personal pronouns होते हैं। Clear? A personal pronoun that comes in place of a subject in a sentence is called a subject pronoun, जिसको मैंने कहा नॉमिनेटिव भी होता है, तो आप सब्जेक्ट समझ लीजिए, ठीक है। A personal pronoun that comes in place of the object in a sentence is called an object pronoun. यानी जो सेंटेंस में ऑब्जेक्ट की जगह पर आता है, इट मीन्स वो वर्ब के बाद में आता है, तो हम उसे बोलते हैं ऑब्जेक्ट प्रोनाउन। क्लियर? नेक्स्ट, इन सेंटेंसेस को हम पढ़ेंगे आगे। Now read the sentences. His shoe size is bigger than mine, यानी उसके शू का साइज मेरे शू से बड़ा है। That umbrella is hers. The mansion on the hills is ours. These notebooks are ours, those are theirs. यानी इनमें क्या है, लास्ट में ई है, माइन, माई की जगह पे माइन है, हर की जगह पे हर्स है, आवर की जगह पे आवर्स है, देयर की बजाय देयर्स है। ये सभी पजेसिव प्रोनाउंस होते हैं। ये यहाँ पर दिया गया पजेसिव प्रोनाउन, ठीक है। ये आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट बनाते हुए बहुत ध्यान देना है। The highlighted pronouns in these sentences are possessive pronouns. They show ownership और पोजेशन, क्योंकि ये ओनरशिप को शो करते हैं, पोजेशन को शो करते हैं। इट मीन्स इनका यूज तब किया जाता है जब हम किसी चीज़ पर अपना पोजेशन दिखाते हैं, अपना अधिकार दिखाते हैं कि ये हमारा है, ये उसका है। This book is ours, this phone is mine, इस तरह से। क्लियर? तो ये क्या है? Possessive pronouns.
Now see this table. मैंने कहा था आपको टेबल देखने को मिलेगी एक personal pronouns की। Study this table to learn about personal pronouns and possessive pronouns. अब इनमें तीनों के पर्सन भी होते हैं। जब personal pronoun है तो उनका एक पर्सन भी होगा। ये हमारा first person, second person, third person. Clear? तो फर्स्ट पर्सन में क्या है? आई। और ये सभी क्यों अलग अलग क्यों लिखे गए हैं? ये वाले ये वाले अलग लिखे गए हैं क्योंकि ये सभी जो प्रोनाउन हैं वो सिंगुलर हैं, एक वचन है यहाँ वाले। ऐसे आई सब्जेक्ट की तरह यूज होता है, you subject की तरह, ही सब्जेक्ट की तरह, she subject की तरह और it subject की तरह। तो ये सभी सब्जेक्ट प्रोनाउंस हैं या फिर हम इनको नॉमिनेटिव बोलते हैं। Object pronouns me, you, him, her, it, ये सभी एज एन ऑब्जेक्ट यूज होते हैं। कहने का मतलब ये जो प्रोनाउंस हैं ये हमेशा वर्ब के बाद में आते हैं। That is why they are called objective case, objective pronoun या objective case of pronoun. Clear? Possessive pronoun भी आप ही आप लोगों ने पढ़े। पजेसिव प्रोनाउंस यानी पजेशन दिखाना, शो करना, तो ये है पजेसिव प्रोनाउंस। इनके अलावा एक जो प्रोनाउन है वो और होता है, वो भी पजेसिव होता है, बट वो किसी सब्जेक्ट, किसी आइटम से जिस पर हम अपना पोजीशन शो करते हैं, जिस पे अपना अधिकार दिखाते हैं, वो नाम उस प्रोनाउन के बाद आता है। जैसे माय, ठीक है, योर, यानी योर्स में से एस हट जाएगा, his same रहता है, हर्स में से एस हट जाएगा, इट्स ऐसा ही रहता है। तो ये सभी पजेसिव केस होता है, प्रोनाउन का पजेसिव केस। ये पजेसिव प्रोनाउंस हैं और ये पजेसिव केस होगा। अब ये नीचे आ गया आपके प्लूरल वाले। फर्स्ट पर्सन we होता है प्लूरल, ऑब्जेक्ट अस है, पजेसिव प्रोनाउन आवर्स है, और पजेसिव केस क्या हो जाएगा? ओ you are our, ठीक है, our book. Ours book नहीं बोल सकते हैं हम, बुक ऑफ आवर्स बोल सकते हैं, बट our book इसके साथ बोलेंगे। कहने का मतलब जो भी ये पजेसिव प्रोनाउंस हैं इनके बाद में हम कोई चीज़ रखते नहीं हैं। सपोज करो बुक हमारी है तो माइन बुक नहीं बोलेंगे, योर्स बुक नहीं बोलेंगे, माई बुक बोलते हैं, your book बोलते हैं। क्लियर? तो इसी तरह ये प्लूरल वाले हो गए, यानी you singular में भी है प्लूरल में भी है, क्योंकि यू हम सिंगुलर में भी किसी एक इंसान को भी हम यू बोलते हैं और जब ज़्यादा होंगे तब भी हम यू बोलते हैं। क्लियर?
आई होप आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। आज मैंने सिर्फ फर्स्ट काइंड बताया, फर्स्ट काइंड of Pronoun. आगे जितने भी रिमेनिंग काइंड्स हैं हम उनको नेक्स्ट पार्ट्स में इंक्लूड करेंगे, तो इसलिए स्टे कनेक्टेड, जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए। Thanks for watching this video. Have a wonderful day, delightful day.